Cooperative society ये सबसे अलग तरह का business है। इस business का मेन मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं होता है, बल्कि सर्विस देना होता है, एक दूसरे की हेल्प करना होता है। Cooperative society के सदस्य एक दूसरे एक दूसरे की हेल्प करते हैं और cooperative society में आ, कम से कम 10 लोगों का 10 परसेंट का एसोसिएशन होना कंपलसरी है। Cooperative society का रजिस्ट्रेशन भी कंपलसरी है और इनके कुछ फीचर्स है जिसके बारे में डिस्कस करते हैं। Cooperative society का पहला फीचर होता है वॉलेंट्री एसोसिएशन। वॉलेंट्री एसोसिएशन का मतलब इसमें जो मेंबर होते हैं, सदस्य होते हैं, वो अपने मर्जी से हिस्सा लेते हैं और अपनी मर्जी से चाहे तो छोड़कर जा भी सकते हैं। इसमें सदस्य की, मेंबर्स की कोई लिमिटेशन नहीं होती है, कितने भी सदस्य हो सकते हैं और इनके कैपिटल कंट्रीब्यूशन जो पैसे लगाते हैं उसका भी कोई फिक्स नहीं है कि इतना ही देना होगा, वो अपनी मर्जी से जितना पैसा कंट्रीब्यूट करना चाहे कर सकते हैं। उसके बाद होता है इक्वल वोटिंग राइट्स। हर सदस्य को एक एक वोटिंग राइट होती है, वो मिलकर वोट करते हैं और कोई भी फैसला लेना होता है तो सारे सदस्य मिलकर ही करते हैं। उसके बाद है सर्विस मोटिव। Cooperative society का सबसे मेन यही फीचर है कि ये प्रॉफिट नहीं कमाते हैं, ये सर्विस मोटिव होता है। इनका मकसद होता है कि अपने सदस्यों की मदद की जाए, अपने सदस्यों का हेल्प किया जाए। ये किस तरह से हेल्प होता है इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद अगला होता है फीचर सेपरेट लीगल एंटाइटी, यानी कि cooperative society की सेपरेट लीगल एंटाइटी होती है, एक कानूनी पहचान होती है। यानी कि cooperative society अपने नाम से कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकता है और अपने नाम से कोई प्रॉपर्टी एसेट को ले सकता है या फिर कोई लायबिलिटी ले सकता है, जैसे कि बैंक से लोन हो। Cooperative society के ऊपर केस भी किया जा सकता है और ये भी किसी दूसरे पर केस कर सकता है। उसके बाद है distribution of surplus. Cooperative society के जितने भी सरप्लस होते हैं, मुनाफा होता है, वो सारे सदस्यों के बीच में बांट दिया जाता है। यानी कि इसमें अगर जो फायदे हुए हैं वो सदस्यों के हैं, ना कि society के किसी एक या दो मेंबर के। उसके बाद इनके कुछ फीचर्स भी हैं, जैसे पहला फीचर होता है easy to form. Cooperative society को बनाना बहुत ही आसान प्रक्रिया है, इसके लिए ज़्यादा फॉर्मेलिटी की ज़रूरत नहीं होती है जैसा कि company को फॉर्म करने में होती है। लिमिटेड लाइबिलिटी, cooperative society के सदस्यों की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, उनके ऊपर जो दायित्व होता है वो लिमिटेड होता है, यानी कि जितने पैसे उन्होंने लगाए हैं उतना ही उनकी लाइबिलिटी है। अगर cooperative society को लॉस होती है या होता है, लॉस होता है तो पार्टनर जो मेंबर है उनके ऊपर उतना ही नुकसान आएगा जितना उन्होंने पैसे दिए हैं। उसके बाद है कंटिन्यूटी। Cooperative society कंटिन्यू चलता रहता है, नए सदस्य आते रहते हैं, पुराने सदस्य जाते रहते हैं, कभी ख़त्म नहीं होता है, बंद नहीं होता है। उसके बाद है डेमोक्रेटिक सेटअप। Cooperative society में डेमोक्रेसी का पालन होता है, लोकतंत्र का पालन होता है, सारे डिसीजन पूछ के लिए जाते हैं, वो इसके लिए बाकायदा वोटिंग होती है। कोई एक या दो इंसान, एक या दो पर्सन अपनी मर्जी नहीं चलाता है, एक एक फैसला, एक एक पॉइंट सबसे पूछकर सबकी राय से ही होता है। और उसके बाद है ओपन मेंबरशिप। Cooperative society में मेंबरशिप हमेशा ओपन होती है, कोई भी पर्सन एक मिनिमम सब्सक्रिप्शन लेकर उस society का मेंबर बन सकता है। इसके बाद इकोनॉमिकल फंक्शनिंग, cooperative society बड़े पैमाने पर काम करती है, यानी कि जो भी सामान खरीदना है या बेचना है या कुछ भी प्रोडक्शन करना है वो बड़े पैमाने पर करती है, जिससे कि खर्चा कम आता है। कुछ इसके डीमेरिट्स भी है, जैसे पहला डीमेरिट होता है इनएफिशिएंट मैनेजमेंट। Cooperative society का मैनेजमेंट इनएफिशिएंट यानी कि अप्रभावी तरीके से होता है, क्योंकि इसके मैनेजमेंट कोई प्रोफेशनल नहीं करते हैं, कोई एम बी ए, बी बी ए वाले नहीं करते हैं। जो सदस्य है चाहे वो कितने भी पढ़े लिखे हो या नहीं हो, वही इसका मैनेजमेंट करते हैं और ये इसकी एक कमी है। उसके बाद है नो मोटिवेशन। मेंबर्स के बीच में कोई मोटिवेशन नहीं होता है। मेंबर कितना भी काम कर ले उनको अलग से कोई सैलरी या कोई इनि-, अ, अ, कोई अलग से इंसेंटिव या रेमुनरेशन नहीं मिलता है, तो इसके लिए वो कोई मोटिवेटेड नहीं होते हैं। जिस तरह से चल रहा है वैसे ही चलने देते हैं, अलग से अपना कोई मेहनत या अपने तरफ से कोई एफर्ट नहीं दिखाते हैं। उसके बाद होता है कॉन्फ्लिक्ट्स। ये कहावत है ना कि जितने ज़्यादा मेंबर होंगे, अ, या जितने ज़्यादा बर्तन होंगे उतनी ज़्यादा ही आवाज़ आएगी। तो वही हाल है यहाँ पर, जितने ज़्यादा मेंबर होते हैं अलग-अलग बात को लेकर आपस में कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है और डिसीजन लेने में डिले होता है। और लास्ट है एक्सेसिव गवर्नमेंट कंट्रोल, यानी कि cooperative society में गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है। गवर्नमेंट एक एक बात का इंटरफेयर करती है, एक एक बात की जांच करते रहती है। अब है किस किस तरह के कन-, अ, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो सकते हैं, तो उसमें एक होता है consumer cooperative society. Consumer cooperative society या उपभोक्ता cooperative society ऐसे society होती है जिसमें अपने आसपास के इलाकों के बहुत सारे कंज्यूमर यानी कि उपभोक्ता एक होकर खरीदारी करते हैं। जैसे कि अगर आप या आपके मोहल्ले, गली मोहल्ले या आसपास के लोगों को कोई सामान खरीदना है तो हर कोई अलग-अलग करके दुकानों में जाएगा खरीदने के लिए, अपने आसपास की दुकानों से खरीदेगा और उसको हो सकता है ज़्यादा पैसे देने पड़ जाए या आने जाने के जो किराया है, खर्चा है, वो सब देना पड़ जाए। तो इसका एक ये रास्ता है कि सारे कंज्यूमर एक साथ इकट्ठे हो जाए और अपने अपने रिक्वायरमेंट जो जो हर घर में खर्च होते हैं, द-, चावल, दाल, चीनी, चाय पत्ती, इसकी लिस्ट बनाकर किसी एक मेंबर को दे दे और वो मेंबर फैक्ट्री से जाकर या होलसेलर मार्केट से जाकर वो सामान ले आए और जितने भी सदस्य हैं उनको दे दे। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि सामान सस्ते रेट में मिलेगा, कम रेट में मिलेगा और एक ही आदमी को जाना पड़ेगा, यानी कि एक ही आदमी का ट्रांसपोर्ट का खर्चा आएगा, सबके, अ, समय भी बच जाएंगे और खर्चे भी बच जाएंगे। इसके बाद दूसरा होता है producer cooperative society. Producer cooperative society वाले भी इस तरीके से काम करते हैं कि अगर अलग-अलग फैक्ट्रियां हैं, किसी मान लो इंडस्ट्रियल बेल्ट में अलग-अलग फैक्ट्रियां हैं और सबको सामान बनाने हैं, तो इसके लिए हर कोई अलग-अलग तरीके से मशीन खरीद कर लाएगा, अलग-अलग प्लांट्स और इक्विपमेंट्स को लगाएगा, जिसमें सबको पैसे लगेंगे। और जैसे प्लांट्स इक्विपमेंट एडवांस होते जाते हैं, टेक्नोलॉजी एडवांस होते जाती है, तो सबको ही अपने इक्विपमेंट्स को चेंज करने होंगे। तो यहाँ ये हो सकता है कि सारे लोग मिलके, सारे प्रोड्यूसर, फैक्ट्री वाले, इंडस्ट्री वाले मिलकर एक ही जगह अपना प्लांट लगा दे और उसी प्लांट से प्रोडक्शन का काम करते रहे तो इससे उनकी बचत भी होगी, खर्चे भी बहुत ज़्यादा हद तक बच जाएँगे और मुनाफा भी बढ़ जाएगा। जैसे कि प्रिंटिंग प्रेस है, मान लो किसी एक इलाके में दस प्रिंटिंग प्रेस वाले हैं तो वो दसों के दसों प्रिंटिंग प्रेस वाले एक ही मशीन को लगाए पैसे मिलाकर और प्रिंटिंग जारी रखे। इससे उनके पैसे बहुत हद तक बचेंगे और मुनाफा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। उसके बाद होता है cooperative marketing society. Marketing society का मतलब अगर किसी गाँव में कोई दस किसान है, सपोज करो गांव में दस किसान हैं और दसों के दसों किसान अपना अपना सामान, अनाज, गेहूं, चावल, चीनी, चाय पत्ती को मार्केट में ले जाएंगे बेचने के लिए, तो दसों को किराया खर्च करना होगा और मार्केट में जाना होगा और मार्केट में जो साहूकार बैठे हैं, एजेंट बैठे हैं, वो उनको बेवकूफ़ बनाकर कम दाम में खरीदेंगे सामान। लेकिन अगर यही cooperative society बना ले, सारे किसान एक जगह अपना सामान को इकट्ठा कर दे और एक व्यक्ति को यह जिम्मेदारी दे दे कि वो इन सामान को मार्केट में ले ले जाकर मंडी में बेच दे, तो इससे सारे किसानों की मेहनत भी बच जाएगी, आने जाने का खर्चा भी बच जाएगा और ज़्यादा सामान ले जाया जाएगा मंडी में तो वो ज़्यादा रेट में बिक भी जाएगा। उसके बाद एक होता है cooperative credit society. Cooperative credit society का मतलब जैसे मान लो कि मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है तो मैं बैंक के चक्कर काटूंगा या साहूकार के चक्कर काटूंगा, किसी मनी लेंडर के पास जाऊंगा जो ज़्यादा ब्याज में मुझे पैसे देगा। तो इसके लिए हम लोग ये कर सकते हैं कि 10, 12, 15 लोगों का एक ग्रुप बनाया जा सकता है और कुछ पैसे सब इकट्ठा करके जमा करेंगे। जैसे मान लो दस लोग हैं और सबों ने हज़ार हज़ार रुपये जमा किए तो दस हज़ार रुपये हुए। अब जिस भी व्यक्ति को पैसों की ज़रूरत है वो वो दस हज़ार रुपये ले लेगा। ऐसा ही अगले महीने में भी होगा, उसके अगले महीने भी होगा। इसको हम लोग आम भाषा में कमेटी भी कहते हैं। तो ये कोऑपरेटिव क्रेडिट society का ही एक रूप है। उसके बाद होता है cooperative farming society. Farming society में भी अलग अलग किसान हैं, उनको खेती करने के लिए अलग अलग टूल्स खरीदने होते हैं और शहर जाकर फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड्स, अच्छे क्वालिटी के बीज ये सारे खरीद के लाने होते हैं, जिससे हर किसान का मेहनत भी लगता है और समय भी वेस्ट होता है। तो इसके लिए किसान क्या करेंगे, किसी एक व्यक्ति को यही जिम्मेदारी दे देंगे कि वो शहर जाकर सबके लिए ही अपने अपने हिसाब से सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और टूल्स वगैरह लेकर आ जाए और सबको दे दे। तो इससे बाकी किसानों का समय भी बच गया, मेहनत भी बच गई और पैसे भी बच गए। और लास्ट होता है कोऑपरेटिव हाउसिंग society. जैसे मुझे एक घर खरीदना है या घर बनाना है, आपको एक घर बनाना है, बाकी लोगों को घर बनाने हैं, तो सब अलग अलग तरीके से घर बनाएंगे। उससे अच्छा क्या होता है कि सब लोग मिलकर पैसे जमा कर दे और एक बड़ी सी ज़मीन खरीद ले और उसमें एक जैसा ही घर बनाए और इसी को कोऑपरेटिव हाउसिंग society बोला जाता है। जैसा कि आप लोग देखते हैं टीवी में एक गोकुल धाम society भी आता है, तो वो भी कोऑपरेटिव हाउसिंग society है।